हेलो दोस्तों, की हाल चाल है? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं कोस्ट गार्ड के एग्ज़ाम के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं कि Navik DB GD यांत्रिक की न्यू वैकेंसी आ चुकी है सेकंड 2022 वाले बैच की, और आशा करते हैं कि आपने अप्लाई कर लिया होगा। यदि नहीं कराए तो कर लेना, क्योंकि दोस्तों 14 जनवरी लास्ट डेट है। तो अभी आपके पास टाइम है अप्लाई करने के लिए। ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस है जनरल ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस वालों के लिए, एस सी वालों के लिए शून्य, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं जिसके ऊपर आपका काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था, क्या सर डीबी जीडी का एग्ज़ाम एक ही दिन होगा या अलग-अलग होने वाला है, क्या जीडी डीबी दोनों पास करना होगा हमें? तो इसके ऊपर बातें करने वाले हैं, आपको बताएंगे, अच्छी तरह समझाने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो अंत देखना, मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो रहने वाला है। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा, लाइक कर देना एंड आप इस वीडियो को शेयर कर देना। तो बातें कर लेते हैं, क्या डीबी जीडी एग्ज़ाम एक दिन होगा या अलग-अलग होने वाला है? तो कृपा करके ध्यान दो दोस्तों, यदि आपने डीबी में अप्लाई किया डोमेस्टिक ब्रांच में दसवीं पास के लिए भर्ती है, कुल मिलाकर 35 वैकेंसी हैं, तो केवल आपका एक ही एग्ज़ाम होने वाला है। जी हाँ, आपने सही सुना, मात्र आपका एक ही एग्ज़ाम होगा, एक ही दिन दोस्तों आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा। और आपके एग्ज़ाम में क्या आएगा क्या नहीं, चलो हम आपको बता देते हैं। 60 नंबर का पेपर आएगा, ठीक है, और 45 मिनट आपको मिलेंगे आपके एग्ज़ाम में, जिसमें कि 20 नंबर की मैथ आएगी, 10 नंबर की साइंस आएगी, 15 नंबर की इंग्लिश आएगी, 10 नंबर की रीजनिंग आएगी और 5 नंबर की जीके आने वाली है। 60 क्वेश्चन होंगे, 60 नंबर का पेपर आएगा और आपको लाने पड़ेंगे 30 नंबर। जी हाँ, यदि इससे कम होंगे तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाओगे। तो इतने नंबर कंपलसरी अनिवार्य है दोस्तों, लाने होंगे आपको जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए, और 27 नंबर दोस्तों आपको लाने पड़ेंगे एस सी एस टी वालों के लिए 60 में से, ठीक है। ये इतना नंबर का पासिंग मार्क रख दिया है और पास होना जरूरी है, नहीं तो आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। एंड दोस्तों ये कटअप नहीं है, केवल आपका पासिंग मार्क है। कटअप दोस्तों इससे हाई जाती है। हमने कटअप को लेकर वीडियो बना दिया है, कितना कटअप जाता है, कितने नंबर आपको लाने पड़ेंगे, मैट में जगह बनाने के लिए कितने नंबर चाहिए। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगा, देख लेना। तो कुल मिलाकर डी वालों को 30 नंबर लाने पड़ेंगे, इससे कम होंगे तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाओगे। और 60 नंबर का पेपर आने वाला है आपका। तो एक एग्ज़ाम होगा, एक दिन दोस्तों आपका एग्ज़ाम होने वाला है डोमेस्टिक ब्रांच का, ठीक है। दसवीं पास के लिए भर्ती हैं और ये भी ऑल इंडिया भारत के किसी राज्य से आते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं जीडी की। ध्यान दीजिए दोस्तों, जनरल ड्यूटी में यदि आपने अप्लाई किया है तो आपको कितने एग्ज़ाम देने होंगे और एग्ज़ाम एक ही दिन होगा या अलग-अलग होने वाला है, तो हम आपको बता दें। नंबर एक, कि आपको दो एग्ज़ाम देने होंगे। जी हाँ, आपने सही सुना, और दोनों ही एग्ज़ाम दोस्तों एक ही दिन होने वाला है। एक तो होगा आपका सेक्शन फर्स्ट और एक होगा सेक्शन सेकंड, और दोनों ही दोस्तों आपको क्वालिफाई करने होंगे तब जाके आपका जीडी में सिलेक्शन होने वाला है। ऐसा नहीं है कि आप पहला सेक्शन पास कर लेते हो दूसरे में रह जाते हो तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ये बात आप समझ चुके हो। जैसे कि पहला पेपर होगा आपका डीबी का, डोमेस्टिक ब्रांच का, एंड दूसरा पेपर होगा आपका जीडी का। तो दोनों पेपर दोस्तों आपको पास करने होंगे, ठीक है। ये बात आप समझ रहे हो जो हम आपको बताना चाह रहे हैं। तो दोनों पेपर आप पास कर लेते हो तो तब जाके दोस्तों आपका सिलेक्शन होने वाला है। पहला पेपर आएगा साठ नंबर का, दूसरा पेपर आएगा पचास नंबर का। पहले पेपर में आपको तीस नंबर लाने पड़ेंगे और दूसरे पेपर में दोस्तों आपको बीस नंबर लाने पड़ेंगे। ये कंपलसरी दोस्तों पासिंग मार्क है, इससे कम होंगे तो आप डिस्क्वालीफाई कर दी जाओगे। और दोनों पेपर दोस्तों आपको पास करना अनिवार्य है। कुल मिलाकर एक सौ दस नंबर का पेपर आएगा और आपको चाहिए पास होने के लिए पचास नंबर, लेकिन कटअप इतना नहीं जाएगा, ये केवल पासिंग मार्क है। कटअप वाला वीडियो देख लेना दोस्तों, कितना कटअप जाता है, मैट कितनी लगती है, ठीक है। तो एक सौ दस में से पचास नंबर आपको लाने पड़ेंगे, ये इससे कम होते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाओगे। तो इतने नंबर चाहिए आपको जनरल, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी वालों के लिए। एंड पचास नंबर का पेपर आएगा जी डी का, और पचास नंबर में दोस्तों क्या क्या आएगा, पच्चीस नंबर की मैथ आएगी, पच्चीस नंबर की फिजिक्स आएगी, और जिसमें कि पचास में से बीस नंबर आपको लाने पड़ेंगे। तीस मिनट का पेपर होगा, पचास क्वेश्चन होने वाले। तो कुल मिलाकर दोनों ही पेपर दोस्तों आपको पास करने होंगे, तब जाके आपका जीडी में सिलेक्शन होगा। ऐसे बिल्कुल सेम टू सेम यांत्रिक का है। एक सौ दस नंबर का पेपर आएगा और पहला पेपर होगा आपका डीबी का, दूसरा पेपर होगा यांत्रिक का, जिसमें कि पचास नंबर आपको लाने पड़ेंगे, केवल पासिंग मार्क है। तो दोस्तों हमने दोनों के बारे में बता दिया है। यदि आपने डीबी में अप्लाई किया डोमेस्टिक ब्रांच में तो खाली आपको एक ही एग्ज़ाम देना होगा, और जीडी में अप्लाई किया है तो दो एग्ज़ाम होंगे और दोनों ही एग्ज़ाम दोस्तों एक ही दिन होने वाले हैं। पहला होगा डीबी का, डोमेस्टिक ब्रांच का, फिर होने वाला जीडी का, ठीक है। दोनों ही पास करने होंगे तब जाके आपका जीडी में सिलेक्शन होने वाला है। और आपका एग्ज़ाम पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में आने वाला। नेगेटिव मार्किंग दोस्तों आपके एग्ज़ाम में नहीं होगी, ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होने वाला है। एक सौ दस नंबर का पेपर आएगा जीडी का और साठ नंबर का पेपर आएगा दोस्तों डीबी का, ठीक है। तो अच्छी तरह से हमने आपको बता दिया है। यदि आपके कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप नीचे कमेंट कर देना। अब आगे बात कर लेते हैं आपके एग्ज़ाम के बारे में। Navik DB GD यांत्रिक Exam कब होने वाला है। दोस्तों यदि आपने अप्लाई कर लिया है तो आप तैयारी में लग जाओ, क्योंकि आपके पास काफ़ी कम टाइम रह गया है। आपका एग्ज़ाम होगा मार्च में। जी हाँ, मार्च 2022 में आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा। तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कुल मिलाकर दो महीने, दो ढाई महीना बचा आपके पास। मार्च की एंड तक दोस्तों आपका एग्ज़ाम करा दिया जाएगा। तो यही मौका दोस्तों आपके पास कुछ कर दिखाने का, अभी नहीं तो कभी नहीं। बाद मत कहना कि सर आपने बताया नहीं। मार्च में आपका एग्ज़ाम होने वाला। बाकी दोस्तों आपको अगली वीडियो में बताने वाले हैं एडमिट कार्ड कब आएगा, आपकी एग्ज़ाम डेट क्या हो सकती है। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था।
अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना एंड हमने आपके डाउट को लेकर वीडियो बना दिया है, इस वीडियो को शेयर कर देना। जिन बच्चों ने Navik DB GD में अप्लाई किया उन तक आप इस वीडियो पहुंचा देना। चैनल पर नहीं हो, पहली बार आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। हम आपके लिए पल पल की जानकारी लाते रहते हैं। और हाँ दोस्तों, हम Telegram पर आ गए, यदि आपने ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइन कर लेना, क्योंकि एक एक जानकारी आपको Telegram के जरिए मिलती है सबसे पहले। तो आप Telegram पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना, नहीं तो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।